Hello everyone, welcome to tarot world. Tarot card के रहस्यमय दुनिया। फ्रेंड्स, वृषभ राशि Taurus का निकाल रही हूँ। Osho zen कार्ड्स के थ्रू आपका दिखना चाहती हैं। timeless रीडिंग है, general reading है और सबके लिए है, all रिलीजन के लिए, all एज ग्रुप के लिए है। क्या हो रहा है आपकी Life में और कैसे उसको ठीक कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। और ये मैं बताती हूँ, करना आपने होता है, डिसीज़न आपको लेना होता है। चलिए, फर्स्ट कार्ड ही आया है सौरों का। ऐसा लग रहा है जीवन में बहुत उथल पुथल मचा है आपका पास्ट में और बहुत दुखी हो गए थे आप, है ना? ऐसा लग रहा है जैसे बहुत किसी अपने अपने तरीके से इसको देखें, चाहे वो लव Life का हो, मैरिड Life का हो, करियर में भी बहुत कोई हैं ऐसे जैसे बहुत यानी मेहनत बहुत कर रहे हैं और फिर भी आपके अकॉर्डिंग आपको नहीं लग रहा है कि हो रहा है मेरा। तो ये जान लें आपकी Life में हर चीज़ होगा, ठीक है। इसलिए मैं कह रही हूँ पेशेंस बहुत रखना है अभी। एडवेंचर आपको बहुत पसंद है, ऐसे आपका नेचर में भी होगा और आपने ट्रस्ट रखा हुआ है अपने जीवन में कि मेरे मैंने जो चाहा है वो और वो मुझे मिलेगा, चाहे वो किसी भी तरीके का, ठीक है। ये मुझे लग रहा है। और ट्रस्ट रख के बिल्कुल, यानी कि आपने God पे बिल्कुल बिलीव करते हो आप और उनके ऊपर छोड़ दिया है आपने, ये ऐसा लग रहा है मुझे। ये Osho zen कहते हैं खुद को जानें, खुद को समझें और फिर आपकी Life में अपने आप सक्सेस आ जाएगी, अपने आप लाइटनिंग आएगी, ठीक है। और जहाँ भी आपको अभी मौका मिल रहा है, चाहे वो लव Life का हो, करियर, उस मौके को छोड़ना नहीं है। पार्टिसिपेशन का कार्ड आया है और आप डे बाय डे मैच्योर हो रहे हो, अपने समझदारी इतनी आ रही है आपके अंदर कि चाहे आप हर चीज़ को हैंडल करोगे आप, चाहे वो करियर में हो, लव Life में, यानी हर चीज़ को समझोगे आने वाले समय में, क्योंकि कार्ड्स आए हैं, Osho जी का कार्ड आया है, मैच्योरिटी पूरी तरह से आ रही है और आप गोइंग विद the flow. अभी जिस भी सिचुएशन में हैं अब आप उसको छोड़ दें, अपने आप को उस, उसी जो कहते हैं ना धारा में, नदी के धारा में बहते जाएं, बहते जाएं, किनारा लगना ही है। तो वो चीज़ आपको अभी आ रहा है सिचुएशन, ठीक है। और ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, ये भी जान लें बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर फ्लो कर रहे हो Life में तो ये बहुत अच्छी बात है। क्योंकि बंद अगर पॉन्ड है तो पॉन्ड बंद रहता है, उसमें अगर उसको नहीं किया जाए तो वो ख़राब हो जाएगा, लेकिन रिवर कभी ख़राब नहीं होता, ठीक है। रिवर फ्लो करते रहता है, उसकी जो वाटर है वो हमेशा प्योर रहती है। इसलिए अगर अभी आपके साथ ऐसा है सिचुएशन, क्योंकि आप मैच्योर तो हो रहे हो, आप फ्लो भी करोगे अपने Life में, और जैसा जो सिचुएशन चल रहा है अभी होने दें, ठीक है। आपके अंदर कोई ऑर्डिनरी चीज़ जो है वो सारी चीज़ें को ख़त्म हो के अब Life में बहुत कुछ चेंज होने वाला है, ये जान लें।
आपको। और बियॉन्ड इल्यूज़न, इल्यूज़न अगर कहीं कुछ लग रहा है आपको तो क्लियर इसलिए आया है, मैच्योर, मैच्योर हो जाएंगे। इल्यूज़न वाली दुनिया में अगर आप थे तो उससे आप बाहर निकल रहे हैं। अब आपको हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप आप करेंगे और हर चीज़ में परफेक्शंस आएंगे, ठीक है। थोड़ा लेजीनेस है आपके अंदर, तो लेजीनेस को, लेजीनेस तो है वृषभ राशि, क्योंकि ये नेचर में ही रहता है आप लोगों का कि थोड़ा सा अगर कोई यानी कि है कुछ काम वाम करके देने वाला तो आप लेज़ी हो जाते हो, ठीक है। और आपका कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड बहुत स्ट्रांग होने वाला है, ये भी जान लें। अभी एंजल के कार्ड्स आ रहे हैं, उसको बाद में मैं डिस्क्राइब करूँगी। और अपने इनर वॉइस को ज़रूर सुनें, ठीक है। इनर वॉइस को सुनेंगे और आपका सक्सेस है, चाहे वो लव Life में हो, करियर Life में हो। अगर आप लव Life में कहीं परेशान हो रहे हैं तो आप लोग मैनिफेस्टेशन ज़रूर करें, वो ठीक हो जाएगा आपका, ठीक है। क्योंकि आपके Life में प्रोजेक्शंस आ रहे हैं, तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि अब वो चीज़, हर चीज़ जो था ना आपका ऑर्डिनरीपन या कुछ भी, वो सारा चीज़ खत्म होके बहुत अच्छा होने वाला है, ठीक है। और, अ, विद इन फ्यू मंथ्स में होने वाला, ये भी जान लें, बहुत कुछ चेंज होगा विद इन फ्यू मंथ्स। ये timeless रीडिंग है, जब भी आप देखेंगे अपने तरीके से इसको resonate करें। और फ्यू मंथ्स में होगा। येस का कार्ड आया है, अबेंडेंस आ रही है आपके Life में, और जो भी प्रॉब्लम थी वो पीसफुली रिजॉल्व हो जाएगी। और डेक में आया है नो नीड टू वरी, और परफेक्ट टाइम आ चुकी है। आप लोग अब वो लेजीनेस से बाहर आ जाएं, लेज़ी हो रहे हैं तो उस चीज़ से बाहर आ जाएं, क्योंकि आपके Life में अब खुशियां आ रही हैं। बहुत कोई देते हैं मैम कब होगा, कब होगा, कब होगा, तो ये जानने की बस आ ही गई है। अब आपके, आपको करना क्या है, थोड़ा सा अपने आप को स्ट्रांग बनाना है, ट्रस्ट रखा हुआ है आपने अपने God पे। और अभी जो भी सिचुएशन, फ़िलहाल जो भी सिचुएशन है, गोइंग विद द फ्लो, यानी कहते हैं ना जब रात के अंधेरे में आदमी परेशान होता है तो क्या करता है, कभी बहुत सुना होगा, एक सॉन्ग भी है कि रोड पे चलते रहते हैं और अकेले गुनगुनाते रहते हैं कि कल का सूर्योदय मेरे लिए बहुत कुछ लेके आएगा। तो वैसे ही Life में होगी ज़रूर, ठीक है। और जब भी रात में सोते हैं, एक चीज़ मेरा बात को हमेशा ध्यान रखें, जब भी रात में सोते हैं आप उस समय बिल्कुल पॉजिटिव होकर सोएं, और जो आप जो आप अपने जीवन से चाहते हैं, चाहे वो लव में हो, करियर में हो, मैरिड Life में, यानी कुछ भी अगर बिजनेस में है, तो पॉजिटिव होकर सोएं और वैसा सोच के सोएं कि मेरे आने वाले टाइम में मेरा हो रहा है, ठीक है। उस चीज़ को आपको फील करना है, विजुअलाइज करें उस चीज़ को। और वृषभ राशि आप यकीन नहीं मानेंगे, आप ज़रूर करेंगे अपने आने वाले समय में, क्योंकि कार्ड्स आए हैं इसलिए मैंने कहा। और हर जहाँ भी आपको मौका मिलता है ना किसी भी चीज़ में आपको आने का, चाहे वो ऑफिस में हो या कॉलेज में हो, कुछ भी चीज़ का, तो पीछे नहीं हटना है, आपको इमीडिएट पार्टिसिपेट करना है उसमें, ठीक है।
कुछ भी हो, या फैमिली में गेट टुगेदर हो जाता है, कहीं होता है कि सिंगिंग का हो जाए, सॉन्ग्स, यानी कब आपको मौका मिल जाएगा ना बाहर निकल के, यानी कि अपने आप को प्रूफ करने का, आपको ये पता भी नहीं चले। इसलिए मैं कहती हूँ पार्टिसिपेट हमेशा कहीं ना कहीं कुछ भी हो, चाहे होता है सोसाइटी में अगर आप रह रहे हो तो वहाँ पे भी ऐसा कोई कुछ फंक्शन हुआ, कुछ भी हो, यानी अपने आप को प्रूफ करने का जो कोई मौका मिले ना तो उसे छोड़ना नहीं है, ये चीज़ ध्यान दें, ठीक है। और जैसे ही आप ये सब चीज़ करने लगेंगे, बाहर निकले निकलने लगेंगे और अपने अंदर की आवाज़ को ज़रूर सुनें, जहाँ इच्छा कर रहा है आपका करियर में, लव Life में, जहाँ मैरिज करना चाह रहे हो या जिससे मैरिज करना चाह रहे हो और फिर अटक रहे हो, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है आपको, इसलिए दुखी तो बहुत हो रहे हो आप लोग, परेशान भी हो रहे हो कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसके लिए मैंने मैनिफेस्टेशन का वीडियो बनाया है, वो आप लोग ज़रूर करें। उसमें कोई कैलकुलेशन नहीं करना है, मैंने कैलकुलेशन का किसी किसी के लिए दिया था बट अब वो करने की ज़रूरत नहीं है। उसमें एक नंबर बोलती हूँ मैं, सेवन सेवन थ्री सिक्स सिक्स करके पूरा नंबर है और अट्रैक्शन मुद्रा है वो। जैसे ही आप वो करेंगे ना तो वो आपके तरफ आपके पार्टनर अट्रैक्ट हो जाएंगे। मैरिड Life के लिए, अनमैरिड के लिए बेस विशेषकर मैं बोलती हूँ, ठीक है। और जिन्होंने मुझे दिया था उनका आफ्टर जनरल रीडिंग मैं करूँगी, और रिसेंटली जिन्होंने दिया है तो उनका मैं आफ्टर फिर हर वीक में मैं निकालती हूँ हर राशि का, तो नेक्स्ट वीक में फिर निकलेगा उनका, ठीक है। आप परेशान नहीं होना है, थोड़ा थोड़ा करके मैं करते रहती हूँ। और आप हमेशा पॉजिटिव रहें क्योंकि कार्ड्स आए हैं आपके, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। God ने ही कह दिया कि नो नीड टू वरी, चिंता तो बिल्कुल नहीं करनी है, परफेक्ट टाइमिंग आ चुकी है आपकी, पीसफुली रिजॉल्व होने वाला है हर सिचुएशन आपका, और अबेंडेंस आ रही है। अगर फाइनेंशियली कहीं स्टक थे या कुछ भी था तो वो सारी चीज़ आपकी क्लियर होने वाली है और आप आगे बढ़ रहे हो। और जो ऑर्डिनरी Life जी रहे थे आप, ये जान लें, ऑर्डिनरी Life जो जी रहे थे अब जो, और जो सपना देखा था आपने, तो वो फ्यूचर में, क्योंकि फ्यूचर का मैंने कार्ड्स निकाला है इसलिए फ्यूचर में वो ज़रूर आपका पूरा होगा, ठीक है। एक मैं छोटा सा एक एग्जांपल देना चाहूँगी, मेरे बहुत क्लोज़ हैं जानने में, और वो जब अपने younger एज में थे बहुत सपने देखे थे कि मैं ये करूँगी, गर्ल थी वो, और बहुत कुछ करूँगी, लेकिन वो कर नहीं पाए, ठीक है, कर नहीं पाए, मैरिज हो गई, बेबी हो गया, उसका पालन पोषण करना था उन्हें, तो फिर वो जॉब भी नहीं कर पाए, सिंपल सा एक ऑर्डिनरी Life जी रहे थे, ठीक है। बहुत जगह दौड़ा धूपा कि कुंडली देखो कहीं कुछ हो जाए, कहीं कुछ हो जाए, कहीं एक मिला है उसे, तो उसने बताया कि मैम मुझे फिफ्टी इयर्स, जब मैं फिफ्टी इयर्स की होंगी तब जाके मुझे सक्सेस है। अब आप सोच लो, वो वो लेडी अभी तक यानी मेहनत कर रही है और फिफ्टी इयर्स की अभी है नहीं, ठीक है, ये जान लें। लेकिन उसने कहा कि I hope है मुझे कि आफ्टर फिफ्टी, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने दिए हैं कि के एफ सी के थे जो फिफ्टी इयर्स प्लस में उनको सक्सेस मिला, ऐसा है, सिक्सटी इयर्स के हैं सक्सेस मिला, तो इसलिए पेशेंस रखें, Life में ज़रूर मिलेगा एक दिन। चलिए अब देखते हैं कि इनका है सना है सेवनटीन फेब नाइनटीन नाइन्टी, ट्वेंटी एट दिसंबर नाइनटीन नाइन्टी वापस आएगा। चलिए देखते हैं।
वापस आता आएगा या नहीं आएगा आपको। आ, लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा हुआ है आप दोनों में सना, और आ, आप अकेले ही मेहनत कर रहे हो कि आ जाए आ जाए आ जाए। तो पहले सबसे पहले तो आप मैनिफेस्टेशन ज़रूर करें, जो मैंने वीडियो बना रखी है सना, आप ज़रूर करें वो। अगर करेंगे तब होने के चांसेस, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ जो आपने दिया है मुझे वो मैच नहीं कर रहा है। इन केस आप लोग का मैरिज हो भी जाता है ना तो अनबन हमेशा रहेगा, लेकिन आप जो चाह रहे हो कि वो आ जाए तो वो आएंगे ज़रूर आपके Life में, ठीक है। बाउंस बैक आप वो होगा आपका Life. और अगर आप सोच रहे हो कब, तो जब आप मैनिफेस्ट करना शुरू करेंगे उसके आफ्टर सिक्स मंथ आएंगे, ठीक है। और जैसे ही मैनिफेस्ट करने लगेंगे तो हो सकता है कुछ समय में ही आपको कॉल या मैसेज सब आने लगेगा और फिर धीरे धीरे अटैच हो जाओगे आप लोग, ठीक है। और क्योंकि आपके आया है न्यू बिगनिंग का आया है, और फाइनेंशियली आपके जो पार्टनर है वो भी मैं मुझे मुझे लगता है बहुत अच्छे हैं। और आपका होगा कि मैजिशियन का कार्ड डेक में आया है और सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स आया, तो टफ टाइम जो देखा था वो हो गया ख़त्म। और आपने दिया है कि आएंगे या नहीं आएंगे, तो अगर आप मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं जैसे मैंने बताया है उसमें कि सिर्फ नंबर बोलना है, नंबर बोल के अट्रैक्शन मुद्रा के थ्रू आप करेंगे तो धीरे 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 वो आपके तरफ अट्रैक्ट होंगे। और नाइट में जब सोते हो तो आप उस समय ज़रूर God को प्रे करके आप ये कर ले और ये जल्दी ही हो जाएगा, ठीक है। इसलिए जल्दी होगा क्योंकि आपके God, आपने एंजल की तरफ से जो कार्ड्स निकाला उसमें आया है येस का कार्ड, और अपने God पे बिलीव रखें, पॉजिटिव रहना है। दो दो येस के कार्ड हैं, इसलिए मैं कह रही हूँ कि चांसेस बहुत ज़्यादा हैं आने के। आप मैनिफेस्टेशंस करें, लेकिन आने के बाद आपको पास्ट का कहीं कुछ नहीं निकालना है और बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि आप दोनों के विचार जो मुझे लग रहे हैं ना बहुत मिलते जुलते नहीं हैं, कहीं ना कहीं अचानक से कुछ हो जाएगा आपके इसमें। इसलिए हमेशा ही मैनिफे अगर आ भी जाते हैं ना, आप रिश्ते में बंद भी जाते हो तो आपको मैनिफेस्ट करते रहना है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको सना जी, समझ गए होंगे। और मैनिफेस्टेशंस मैंने शायद वो हो सकता है मैंने उसमें भी कमेंट में दे दिया होगा कि करते रहें, और उसमें एक नंबर बोलते हैं सेवन सेवन थ्री सिक्स, उसको बोल के अट्रैक्शन मुद्रा के थ्रू करें आप, ठीक है, जल्दी हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं कौन है। वंदना है, बेस्ट फ्रेंड था और उस, उसके बिना अच्छा नहीं लग रहा है, लौट कर आएगा। चलिए देखते हैं, बेस्ट फ्रेंड हैं आपके तो। और मैनिफेस्टेशंस करें, वो उसी के लिए है। आप किसी को अपने पास बुलाना चाहते हो, अपने पास अट्रैक्ट करना, आप अट्रैक्ट हो जाएगा आपके पास इंसान और वो आ जाएगा, ठीक है। स्टक हो अपने Life में बहुत ज़्यादा, आप मेहनत भी बहुत करते हैं, बहुत सोच रहे हो कि क्या होगा क्या नहीं, क्योंकि जो क्वेश्चन है उसी पे मैं answer दे रही हूँ आपको। तो आप बहुत कुछ सोच रहे हो कि क्या वाकई में ऐसा होगा नहीं होगा, दिमाग में बहुत कुछ चल रहा है, और अपनी आँखों की पट्टी खोल लें पहले, ठीक है। और अगर इन केस आपको लग रहा है कि आपके लिए वो बेस्ट फ्रेंड आपका बेस्ट फ्रेंड था और चला गया, ठीक है, तो बेस्ट फ्रेंड आपका मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी बहुत कुछ उसके दिमाग, उनके दिमाग में सिर्फ फाइनेंस का दिख रहा है और अभी फाइनेंशियली वो स्ट्रांग होना चाह रहे हैं आपके पार्टनर।
और भी कार्ड्स हैं। आप दिल के बहुत प्यारे इंसान हो वंदना, वंदना जी आप बहुत प्यारे इंसान हो, आपके इंट्यूशंस स्ट्रांग हो रहे हैं अब, इसलिए मैनिफेस्ट करें और आप उनको अपने पास बुलाना चाह रहे हो तो बिल्कुल बुला लें। हो सकता है कि बहुत जल्दी आ जाएंगे, ठीक है, लेकिन थोड़ा टाइम, हाँ बिल्कुल आ रहे हैं, कार्ड्स आ गया है, फायर energy में आ रहे हैं, आप अट्रैक्शन मुद्रा में ज़रूर करें और इमीडिएट आ रहेंगे। अभी एंजल की तरफ से भी देखते हैं कैसे क्या है नहीं है, और लेकिन मेहनत आपको बहुत करनी पड़ेगी, ठीक है। आप ना उनको अपने पास जो बुला रहे हो तो आपको अभी अभी से स्टार्ट कर दें आप, और बिल्कुल होगा, ठीक है। कि इमीडिएट नहीं है, ये भी बता देती हूँ कि तुरंत नहीं है कि टेन डेज़ या फोर्टीन डेज़ में, ऐसे नहीं मैं बोलूँगी, क्योंकि थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन आएंगे ज़रूर, ठीक है। और ख़ुद पे बिलीव रखें, अपने God पे बिलीव रखें, और वो क्यों गए, कैसे क्या हुआ, तो उसका थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करना है। और ख़ुद भी और अपने God, अपने ऊपर तो बिल्कुल बिलीव रखें कि आएगा ही आएगा, और वैसे करने से, ठीक है। और इमीडिएट नहीं है ये भी जान लें, लेकिन आएंगे, क्योंकि कार्ड्स आए हैं आपके, तो इसलिए लग रहा है मुझे कि, और आप स्टक हो, आपको समझ में नहीं आ रहा था अभी तक, तो अब आप जान लें कि जैसे ही आप मैनिफेस्ट करेंगे ना, धीरे धीरे आपको उनका माइंड, उनके नाम, उसमें वो नंबर बोलती हूँ, उसके बाद आपको, आप क्या चाह रहे हो उनसे, आप चाहते हो वो मेरे पास लौट आएँ, जब लौट के आएँ तो बहुत खुशी से रहें, ऐसे सेंटेंसेस बोलना है उस समय, ठीक है। जब आप बोलोगे फिर धीरे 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 वो नॉर्मल हो जाता है, फिर आपके पास आ जाएंगे, ठीक है, आपका बेस्ट फ्रेंड आपके पास आ जाएगा। इसीलिए है वो मैंने बना ही रखा, पहले ही वीडियो बना रखी है मैंने, बट मुझे लगता है all नोटिफिकेशन सबने प्रेस नहीं किया होगा, और प्रेस करा है तो फिर स्क्रॉल करके, जब मैं, क्योंकि हर वीडियो में इसलिए बोलते रहती हूँ कि सारे मेरे पास क्वेश्चंस मोस्टली ऐसे ही आते हैं कि मैम मेरा पार्टनर चला गया, मेरा हस्बैंड वाइफ में हो गया, तो उसके लिए वो रिश्ते को ठीक करने के लिए वो वीडियो है। आप लोग करेंगे तो ज़रूर होगा। किसी किसी को हो सकता है बहुत टाइम लगे और किसी का जल्दी भी हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि इमीडिएट भी हो सकता है, तुरंत नहीं हो सकता है। और जब हो जाए ना रिश्ता ठीक, फिर भी वो करते हैं, वो Life लॉन्ग करने का है। चलिए अब देखते हैं कि इनका है बादाम है, बादाम कुंभ एंड वृषभ, रिश्ता टूट गया था फिर से जुड़ रहा है, क्या ठीक है? ये आप जान लें कि बहुत अच्छा होगा आपका, ठीक है, क्योंकि कुंभ और वृषभ की राशि, वृषभ राशि और का मैचिंग बहुत अच्छा है, राशि के अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और अब देखते हैं कार्ड्स के थ्रू कि क्या वाकई में अच्छा है। और रिश्ता टूट गया था तो अब वो बहुत कुछ सोचे समझे, बहुत अच्छा रहेगा, इसलिए आप परेशान, अब फायर energy में आ रहे हैं, एक्शन में आ रहे हैं आप लोग दोनों ही, दोनों के विचार अब मिलने लगेंगे, ठीक है, ये समझें, बिल्कुल मिलेंगे, क्योंकि God ने आपके लिए बहुत कुछ सोचा हुआ है, बहुत happy भी होगे। आने वाले समय में जो रिश्ता टूट गया था और फिर से जुड़ रहा है तो बहुत अच्छा मैनिफेस्टेशंस करते रहें, बहुत जल्दी बहुत कुछ, बहुत चीज़ आपने लॉस्ट किया है अपने Life में, बहुत दुख देखा, बहुत परेशान भी हुए रात रात भर, आप दिल के बहुत प्यारे इंसान हो और बहुत बहुत डाउन टू अर्थ भी हो, ग्राउंडिंग ग्राउंडेड हो आप।
तो ये समझ लें कि अब हो गया, वो जो पास्ट का था वो ख़त्म हो गया। आपने दिया है कि फिर से जुड़ रहा है, क्या ठीक हो रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा, आपके एक happy फैमिली होगी, बेबी होगा, सब चीज़ होगा, हर चीज़ से आप खुश रहोगे, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा आपको वही मैनिफेस्ट भी करते रहना है और बैलेंस में आपकी Life चलेगी, ठीक है। और चलिए एंजल की तरफ से येस का पहला ही कार्ड आया है, येस का, ठीक है, इसलिए परेशान नहीं होना है। और अब मैंने कह दिया यस और राशि भी आपकी मिल रही है, तो बिल्कुल आप बेहिचक कर लें, कहीं मन में कोई शंका रखना ही नहीं है आपको। और सक्सेस का भी कार्ड आया है, अबेंडेंस भी आई है, तो आपको इस रिश्ते में आगे बहुत अच्छा है, कहीं कोई परेशानी की बात नहीं है, ठीक है। और बेहिचक आप कर लें, मैरिज चाह रहे हो या कुछ भी जो अगर टूट गया था रिश्ता या फिर से जोड़ना चाह रहा है, कुछ भी ऐसा है, बहुत अच्छा है। और फ्यूचर में आपका बहुत एक happy फैमिली बनेगी और खुशियाँ भरा जो ज़िंदगी जीते हैं ना, आपके God ने ही आपके लिए सोच लिखा, स्टार का कार्ड आया है, इसलिए बेहिचक आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि किसी और का भला हो फ्रेंड्स। Thank you.